हेलो दोस्तों आचल तेरिस गाडन में आपका स्वागत है आज है संडे वीडियो की शुरुआत करते हैं खुपसूरत हिबिसकस फ्लावर से ये वही वाला प्लांट है जिसे पिछले मांसुन मैंने रोड साइड घर से लाकर लगाया था चार पांच प्लांट इसके रेडी हो चुके हैं और फ्लावरिंग भी शुरू हो गई है कई फ्लावर्स दे चुका है ये गुढ़ल का प्लांट किस तरह से मैंने इसकी कटिंग लगाई थी डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगी वीडियो का लिंक आप जरूर देखिएगा बहुत लोग पूछते हैं कि आप हिबिसकस की कटिंग कैसे लगाते हैं तो आप जरूर देखिए उस वीडियो को और आज की वीडियो मैं थोड़ा सा अपना गाडन वर्क शेयर करूंगी उससे पहले कुछ प्लांट्स भी देख लीजिए जिन में फ्लावरिंग चल रही है देखिए आप राजी तक इतना प्यारा तीन प्लांट इसमें लगे हुए हैं तीन अलग-अलग वरायटी के जिसमें से आप देख सकते हैं वाइट वाला है सिंगल पैटल ब्लू वाला सिंगल पैटल और ब्लू वाला डबल पैटल देखिए ये डबल पैटल है बहुत खुबसूरत और जैसे ही बारिश मेरा वही सेड वाला एरिया है तो इसको मुझे चेंज करना पड़ेगा आज बहुत सारा काम करना है मुझे तो अभी तो दोपहर के तीन बजे हैं जब मैं ये विडियो शूट कर रही हूँ दो या तीन बज रहे हैं अभी और ये जो नेट के नीचे वाला एरिया है उसको मैंने आज सफाई करी है बहुत सारे विवर्स मुझे से बोलते हैं कि प्लांट्स और गार्डन आपका बहुत खुबसूरत है लेकिन इधर उधर पड़े रहते हैं आपके प्लांट्स तो मैं अरेंज नहीं कर पाती आप सभी को बताना चाहूंगी कि मैं एक वर्किंग उमन हूँ और मेरे पास इतने सारे प्लांट्स हैं कि मैं जितना मुझे समय मिलता है अपना समय मैं प्लांट्स को हेल्दी बनाने के लिए लगाती हूँ फ्रेंट्स काम करती हूँ और अरेंजमेंट में यदि मैं अपना टाइम वेश्ट करूंगी तो फिर मुझे प्लांट्स की केर करने में समय नहीं मिल पाएगा इसलिए मेरा जो गार्डन है वो थोड़ा सा बिखरा हुआ आपको दीखता है लेकिन प्लांट्स क के प्लांट पर उगा हुआ था ये जो आप टोरेनिया का प्लांट देख रहे हैं वो छोटा सा पाउडर पफ का प्लांट जिसको मैंने सीड से तेयार किया था उस प्लांट पर उस पॉट में ये टोरेनिया का प्लांट उगा था और वो उसको कवर कर लिया था तो पाउड चल जाती है, तो कोई extra मैं नहीं करती, फ्रैंड्स एक्दम simple तरीके से cuttings लगाती हूँ देखीए ये इस तरह से तो 3-4 cutting लगाकर आपको दिखाऊंगी और simple garden की मिट्टी में cutting लगाती हूँ मैं, या फिर pure sand में भी, pure sand में भी बहुत अच्छा result मिलता है जैसे कि अभी आप गुल्दाओदी की cutting लगाएंगे तो pure sand में लगाएं या फिर half part मिट्टी और half part sand तो देखे ये पुराने गमले की मिट्टी है इसी में मैं लगाऊंगी और आप टोरेनिया के प्लांट को देख सकते हैं कि इसमें roots रहते हैं इसके जो node area है वहाँ से roots निकलते हैं बारिस के दिनों में तो आप simple सा वही node वाला area को मिट्टी में दबा दें और आपकी cutting ready हो जाएगी देखे बड़ी cutting भी चल जाएगी इसमें और छोटी cutting भी ready हो जाती है मैं आपको दिखाती हूँ छोटी cutting भी लगा कर यहां से और मुझे cutting लगाने की इसकी जरुरत नहीं पड़ती क्योंकि ये seed से मेरे garden में उगते रहते हैं इसके seed गिरे रहते हैं मिट्टी में और धेर सारे plant बनते रहते हैं pot में उगते रहते हैं कोई दूसरे flower plant के pot में उगते रहते हैं जैसा कि आप सभी देखते हैं यदि मेरे regular viewers हैं तो कई सारे plants pot में ये torenia के plant उगे रहते हैं और जिसको मुझे उखाड़ना भी पड़ जाता है कई बार गास की तरह तो एक बार मैं इस plant को लेके आई थी नर्शरी से 3-4 साल पहले और उसके बाद मुझे इसको लेने की जरुरत नहीं पड़ती यही color variety का वैसे तो torenia में बहुत सारे colors के flower वाले plant मिलते हैं लेकिन ये जो purple और white का shade है वही वाला मेरे garden में टिका हुआ है seed से multiply होते रहता है देखे छोटी cutting भी इसकी चल जाती है बड़ी cutting भी चल जाती है और इसको आपको रखना है shady place पे मैं इसे green net के नीचे ही रखूँगी और आपके पास यदि green net वाला area नहीं है तो आप ऐसे जगा पर रखे जहां morning की एक दो घंटे की sunlight इसको मिले sunlight जरूरी होता है friends किसी भी cutting के चलने के लिए और seed भी यदि हम grow करते हैं तो बिना sunlight के हमारा seed भी germinate नहीं होता और बिना sunlight के हमारी cutting भी grow नहीं होती तो जरूर आप sunlight का ध्यार रखे एक आद घंटे की और चलिए अब एक काम और करना है आज संडे है तो आज इसको भी निप्टा देती हूँ ये मेरा दो प्लांट है cutting से ही तैयार प्लांट है ये बालती में लगा हुआ है तो इसको मुझे क्यारी में shift करना था actually ये वाला वीडियो मुझे share करने नहीं था लेकिन मेरे एक बहुत अच्छे वीवर्स है जटिन कटियार जी उन्होंने कहा था कि जब भी आप क्यारी में कोई प्लांट लगाएंगी तो उसका वीडियो जरूर शेयर करिएगा तो आज मैं दो प्लांट लगाने वाली हूँ क्यारी में ये है पारिजात ये भी कटिंग से रेडी हुआ है देखिए ये बाराइंच के सिमेंट के पॉट में लगा हुआ था इसका एक और प्लांट है टेरिस पे वो भी बाराइंच के पॉट में लगा हुआ था लगा हुआ है मदर प्लांट है वो और ये cutting से ready हुआ है तो लगबग 2 साल का plant होगा ये 2,5 साल का तो इसको मैं यहां shift करूँगी क्यारी में और एक गुढ़हल को तो गुढ़हल का मैं पीक डाल दूँगी वीडियो में आप देख लीजिएगा ये वाला color का गुढ़हल है बहुत प्यारा सा flower आता है इसका mother plant था मेरे पास गुढ़हल का और वो मिली बग के attack के कारण ही खराब हुआ है और वो भी क्यारी में ही लगा हुआ था और काफी बड़ा plant बन चुका था वो तो मिली बग इतना उसमें लग चुका था friends की उसको मैं बचा नहीं पाई और उसको मुझे कटवाना पड़ गया काफी बड़ा plant था तो उसकी cutting मैंने ready कर ली थी terrace पे तो उसी plant को मैं आज यहां क्यारी में shift करने वाली हूँ तो थोड़ा सा hard work वाला काम है तो स्रीमान जी से कहा है वो यहां पर क्यारी में गढ़ा बनाएंगे क्योंकि मिट्टी गीली भी है बारिश हुई है तो मैं बारिश का ही इंतजार कर रहे थी जब बारिश होगी तभी इन दोनों plants को यहां क्यारी में shift करूँगी तो देखी यह चिकनी मिट्टी वाला क्यारी है मेरा जब हम यहां पर मिट्टी डलवाए थे तो काफी चिकनी मिट्टी आई थी उस समय और वही इसमें डला हुआ है तो कोई नई जमीन में यदि चिकनी मिट्टी भी है तो कोई दिक्कत नहीं होता plants की growth हो जाती है pot में थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है well drain होनी चाहिए pot की मिट्टी और जमीन में तो किसी भी तरह की मिट्टी में plants अच्छे से survive कर जाते हैं तो स्रीमान जी से कहा मैंने तो गड़्धा बना रहे हैं यहां पर थोड़ा सा चिकनी मिट्टी भी है और मिट्टी गीली भी है तो मुझसे नहीं हो पाता और अच्छे से यहां पर गड़्धा करना है तो दो plants ही लगाऊंगी यहां पर क्योंकि पास पास भी यदि आप क्यारी में plants लगा देते हैं तो उससे plants की growth नहीं होती उनको proper sunlight और हवा वगेरा नहीं मिल पाता इस कारण भी अच्छे से नहीं चल पाते इसलिए gap का ध्यान रखना चाहिए तो यह देखे सिंपल तरीका है मेरा बस कुछ नहीं करना है इसके नीचे मैं मिला रही हूँ वर्मी कमपोष्ट और बोन मील यह कुछ चीजें यहां पर मैं डाल दूँगी ताकि रूट्स को कुछ एनरजी मिल जाए फर्टिलाइजर से और अच्छे से फिर उसमें ग्रोथ हो देखे यह बोन मील है यह दो तीन मुठी मैंने बोन मील डाल दिया है और वर्मी कमपोष्ट यह देखे दो मुठी के आसपास मैंने बोन मील डाल दिया है और वर्मी कमपोष्ट भी डाल दूँगी और नीम की खली यह तीन चीज मैंने यहां पर डाल दिया उसके बाद फिर इस प्लांट्स को लगा देंगे फ्रेंट्स यह देखे यह वर्मी कमपोष्ट है तो सूख गया है इस बार का वर्मी कमपोष्ट अच्छा क्वालिटी का नहीं है तो कोई नहीं अपना काम तो करेगा ही यहां पर अब रख देंगे सिंपल सा और उसके बाद इसमें मिट्टी डाल देंगे इसके बाद फिर इसकी ग्रोथ बहुत अच्छे से होगी जमीन में वैसे भी प्लांट्स की ग्रोथ अच्छे से होती है यह पारिजात बहुत ही खुबसूरत फ्लावर देने वाला प्लांट होता है रात में इसके फ्लावर खिलते हैं खुश्बू भी बहुत अच्छी आती है और सुबह होते ही इसके जो फ्लावर होते हैं वो जढ़ जाते हैं और मेडिशनल वेलियो भी है और धार्मिक इसका महत्व भी है पारिजात के फूल का चलिए एक प्लांट तो लग गई अब दूसरा प्लांट भी लगा देते हैं य यहां पर इस तरह से उसके बाद थोड़ा सा तिर्चा लग रहा है मुझे तो इस तरफ घुमाने को कहती हूं मैं यह थोड़ा सा इस तरफ ऐसे ज्यादा हिलाने से इसके रूट्स डेमेज भी हो सकते हैं क्योंकि गीली है मिट्टी पॉट की भी मिट्टी गीली है और यह वाली तो देखे फ्रेंड्स यह लगकर तयार हो गया है तो इसका अपडेट भी शेयर करूंगी आज की वीडियो में यही शेयर करना था मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में हैपी गार्टनिंग बाई थेंक यू